पिछले 10 सालों में जो लगातार पूछे गए हैं, बार बार पूछे गए हैं, वही शब्द युग्म इस वीडियो के माध्यम से आपको क्लियर कराए जाएंगे। बच्चों, यदि आप इतना तैयार करके जाते हो तो ये विश्वास करो कि इससे बाहर आपका एक भी प्रश्न जो है यूपी board exam 2024 class 12th Hindi के पेपर में नहीं आने वाला। हम आज के इस वीडियो में शब्द युग्म जो आपको बताएंगे वो सबसे इंपॉर्टेंट वाले शब्द युग्म होंगे और ये board exam में आपके कई बार पूछे गए हैं और इनके पूछे जाने के चांसेस इस बार भी ज्यादा हैं। देखो बच्चों, इधर हमने शब्द युग्म रखा है और इधर जो है अर्थ मैंने उसका लिख दिया है। अब यहां पर जो है शुरुआत के पहले तीन शब्द युग्मों को हम देखते हैं, मिलते जुलते शब्द युग्म रहेंगे, उनके अर्थ अलग अलग होते हैं। जैसे अनल और अनिल। अनल का मतलब होता है अग्नि, ध्यान दीजिए, और अनिल का मतलब होता है वायु। इतना एकदम क्लियर कर लो बच्चों, अनल मतलब अग्नि और अनिल मतलब वायु। सकल और शकल, सकल और सकल, तो इन दोनों में इस सकल का अर्थ जो होता है संपूर्ण होता है और इस सकल का अर्थ होता है अंश या फिर खंड, अंश या फिर खंड। अगला है बच्चों पुरुष और परुष। पुरुष और परुष। पुरुष माने आप सभी को मालूम है आदमी, और परुष माने कठोर। पुरुष माने आदमी और परुष माने कठोर। अगला है सुत और सूत। सुत और सूत, मात्रा का फर्क है, इसमें छोटा उक मात्रा है, इसमें बड़ा उक मात्रा है। सुत माने पुत्र और सूत माने सारथी या फिर धागा। सूत माने बोलते नहीं, सूत धागा। फिर से बच्चों इन चारों का एक बार फिर से देखते हैं। अनल मतलब अग्नि, अनिल मतलब वायु, सकल मतलब संपूर्ण और सकल मतलब अंश या खंड। पुरुष मतलब आदमी, परुष मतलब कठोर। सुत माने पुत्र, सूत माने सारथी या धागा। अब बच्चों अगला जो है अंबुज। अंबुज का मतलब होता है कमल और अंबुद का मतलब होता है बादल। अंबुज मतलब कमल और अंबुद मतलब बादल। अंश कंधा होगा और यहां पर अंश जो है इसका मतलब होगा हिस्सा, ध्यान दीजिए। अगला बच्चों जलज। जलज माने कमल और जलद, जलद, जलद माने बादल। जलज माने कमल और जलद माने बादल। अगला बच्चों अंश, अभी ऊपर भी था, और ये अंशु वो अलग था, उसमें सा सादा सा और सीटी सा का जो है फर्क दिखाया गया है, और इसमें जो है आपका अंश और अंश वही चीज है, इसमें मात्रा का फर्क दिखाया गया है। तो अंश का मतलब ने अभी आपको वहां पर बताया हिस्सा या फिर भाग, और अंश का मतलब होता है किरण। अंश का क्या मतलब होता है? किरण।
स्वर्ण, स्वर्ण माने सोना और सवर्ण, सवर्ण माने उच्च जाति। बच्चों एक बार मैं फिर से यहां तक आपको बताता हूं ताकि आपके दिमाग में पूरा क्लियर हो जाए और उसके बाद कुछ और शब्द युग्मों को हम लेंगे। देखो बच्चों, पहला हमने क्या बताया था आपको, अनल। अनल मतलब अनल का जो यहां पर आपका बनने जा रहा है, अनल का अग्नि और अनिल का वायु। शकल का संपूर्ण और शकल का जो है अंश या फिर खंड। पुरुष का आदमी और परुष का कठोर। सुत का पुत्र और सूत का सारथी अथवा धागा। अंबुज का कमल और अंबुद का बादल। अंश का कंधा और जो है अंश का जो है हिस्सा। जलज का कमल और जलद का बादल। अंश का भाग और अंश का जो है किरण। स्वर्ण का सो, सोना और सवर्ण का जो है उच्च जाति। स्क्रीनशॉट को आप जो है बाद में ले लीजिएगा, अभी थोड़ा और है इंपॉर्टेंट जो है उनको देखते हैं बच्चों। नेक्स्ट है आपका बात। बात का मतलब बातचीत और वात का मतलब वायु। वात मतलब वायु और बात मतलब बातचीत। बच्चों अगला है हर। हर माने शंकर और हरि माने विष्णु। हर कहते नहीं हर हर महादेव, इसका मतलब शंकर। और हरि, हरिजन यानी विष्णु के अवतार, हरि मतलब विष्णु। श्रवण, श्रवण का मतलब होता है सुनना और श्रमण का अर्थ होता है श्रमण सन्यासी। श्रवण सुनना और श्रमण मतलब सन्यासी, याद रखिएगा। गृह का घर होता है और ग्रह का नक्षत्र। गृह का घर और ग्रह का नक्षत्र। नेक्स्ट है बच्चों कुल का वंश और कूल का किनारा। कुल का वंश और कूल का किनारा। नेक्स्ट है बच्चों लक्ष्य। लक्ष्य का निशाना उद्देश्य और लक्ष्य, लक्ष्य का होता है लाख। और अगला हमारा है बच्चों अपेक्षा। अपेक्षा का होता है आशा, इच्छा, तुलना में। आशा, इच्छा, तुलना में अपेक्षा का मतलब होता है। और उपेक्षा का मतलब होता है निराधा, निरादर, अनदेखी, अवहेलना। निरादर, अनदेखी, अवहेलना। फिर बच्चों अगला आपका है अन्न। अन्न माने होता है अनाज और अन्य माने होता है दूसरा। अन्न माने अनाज और अन्य माने दूसरा, ठीक। अच्छा बच्चों अगला है भवन। भवन का अर्थ होता है घर, फिर श्रेष्ठ मकान, और भुवन का अर्थ होता है संसार। भवन माने घर होता है या फिर श्रेष्ठ मकान को घर मतलब बोलते हैं, और भुवन माने संसार। बच्चों एक बार यहाँ पर फिर से इसको देखते हैं, फिर उसके बाद आपको जो है आगे बताते हैं। बात का मतलब होता है बातचीत और वात का मतलब होता है वायु। हर का मतलब होता है शंकर और हरि का मतलब होता है विष्णु, ठीक, समझ में आया। श्रवण का अर्थ होता है सुनना और श्रमण का अर्थ होता है सन्यासी। फिर गृह का अर्थ होता है घर और ग्रह का अर्थ होता है नक्षत्र, ठीक, समझ में आया।
आगे बच्चों लिखा है कुल का अर्थ होता है वंश और कूल का अर्थ होता है किनारा। लक्ष्य तो आप सब लोग जानते हैं निशाना या उद्देश्य, और लक्ष्य का अर्थ होता है लाख। अपेक्षा का अर्थ होता है आशा या इच्छा फिर या फिर तुलना में, और उपेक्षा का अर्थ होता है निरादर, अनदेखी या फिर अवहेलना में। अन्न का अर्थ होता है अनाज जो खाते हैं हम लोग, और अन्य का मतलब होता है दूसरा, मतलब दूसरा कोई। अगला बच्चों यहां पर आपका है भवन। भवन का अर्थ होता है घर फिर या फिर श्रेष्ठ मकान बोलिए, और भुवन का अर्थ होता है संसार। तो यहां तक आपका ये चीज हो गया, ठीक। आगे ध्यान दीजिए, आगे अभी मैंने जो आपको पूरा बताया उसका अब आप क्या करिए, स्क्रीनशॉट ले लीजिए, पूरा पूरा स्क्रीनशॉट ले लीजिए, और जिस टॉपिक पर वीडियो चाहिए आप बताइए, उस पर भी वीडियो बनाकर दे देंगे। यहां से यहां तक का स्क्रीनशॉट लो पहले, ठीक। फिर उसके बाद जो है यहां से यहां तक ले लो, थोड़ा सा और ऊपर कर देते हैं तो पूरा आ जाएगा, ठीक। तो ये हो जाएगा आपका पूरा स्क्रीनशॉट। यही आप याद करके जाइए, आपका काम हो जाएगा। आप विद्या में देखेंगे बहुत सारा दिया गया है। फिर बच्चों यहां से यहां तक पूरा तैयार कर लो, ठीक, इतना स्क्रीनशॉट ले लो, और लास्ट में जो बच रहा है उसका स्क्रीनशॉट ले लो। आप विश्वास करिए, अगर आप इतना तैयार करके जाते हैं तो निश्चित तौर पर आपके पूरे के पूरे अंक हिंदी में जो है class 12 में जरूर बनेंगे। और किसी टॉपिक पर वीडियो चाहिए तो वीडियो में कमेंट करिए, आपको उस टॉपिक के लिए भी वीडियो जरूर बना कर देंगे। Thank you so much. जय हिंद, वंदे मातरम।